देश के ग्रह मंत्री अमिश शाद्वारा संसद में पेश किये गए हीट इंडरन कानून का पूरे देश में विरोध हो रहा है उन्हें बाहरी राज्यों में जाने से भी रोक लिया गया है और ट्रकों को सड़क के किनारे खड़ा कर दिया गया है वहीं इस बारे में मीडिया से बाचीत करते हुए प्रदर्शनकारियों ने कहा कि केंदर सरकार द्वारा संसद में जो heat and run को लेकर नया कानून पेश किया गया है वो ट्रक चालकों के खिलाफ है जिसमें अगर ट्रक चालक heat and run करके भाग जाता है तो उसके उपर 10 साल की सजा और साथ लाक रुपे का जुर्माना रखा गया है जो कि ट्रक चालक को खतम करने की कोशिश है केंदर सरकार के द्वारा ट्रक चालकों को खतम करने की कोशिश की जा रहे है यह ट्रक चालकों का कहना है कि उन्हें 5000 मात्र महीने का वेतन मिलता है वह भी समय पर नहीं मिलता औ और उन्हें अपने घर परिवार चलाने में भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है प्रदर्शनकारियों ने केंदर सरकार से हीट एंडरन कानून को वापस लेने की मांगी है और साथी चेतावनी देकर कहा है कि अगर जल्दी केंदर सरकार द्वारा इस कानून को करोड़ रुपिया लेकर ट्रैबरों गुम्राद किया पीजेगी सरकार के कहने पे लिए उसके बाद इन्होंने हमारे इंदॉलन को खराब किया कि हाँ कोई कनून लाकु नहीं होगा उनकाल दिया कि सरकार अपने रुखवे काइम है उसके बाद हमारे का मजबूरां चक्क आजाम करना पड़ रहा है पीजेवी सरकार और रहा है रुख लेक्ट नून नी है रौंग साटका बैक साटका उल्टे गनून है पहला भी गटिये बस आरे हैं उनों उल्टा इना तासाल अला करते है इन्नी ड्रैबर की किसी कि इंकम निया रच पांच-बांच जार मिने कर दो दो कि आज़ने पेडिया पांच आज जो लेकिन काल से फिल्कुल बांदा जो इस पाले फीक के इनने क्रोड़ो रुपिया लेके ट्रैबरो खुमरा किया पीजेवी सरकार के कहने पेडिये इन लोने हमारे दोल्ण को खराब किया पेल गुल बैटियों को फृच्टा आ मारा अज़न कराब किया कि हां कोई कम्णून बाकु नहीं होता उसके एक दिन बाद में बभारह इनोना ख़वार में टीवी पे निकाल दिया कि सरकार अपने रुखवे काहिम है उसके बाद हमारे का मज़िपूरन चक्का जाम करना पढ़ रहा है बिज़ेवी सरकार पाजा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सकारब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे